Rainfall उसके बाद भी जारी रहेगा और 2 दिन के लिए, लेकिन कोई वार्निंग नहीं है 10th, 13th और 14th को। अभी ये जो रेनफॉल है इसका ज़्यादा असर Goa के ऊपर के जो क्रॉप्स है उसके ऊपर रहेगा, एग्रीकल्चरल एक्टिविटी और क्रॉप्स के ऊपर रहेगा। तो वो सारे डिटेल्स IMD K website में crop specific impact based forecast के रूप में जारी किया है। नॉर्थ Goa के जो डिस्ट्रिक्ट एग्रोमेट यूनिट है उनके गाइडेंस से ये प्रिपेयर किया गया है। That information is available on IMD's website, तो please be updated with that. और उसके अलावा जैसे हमने डिस्कस किया, ये जो सिस्टम है अरेबियन सी के ऊपर भी एक वीक फॉर्म में आ सकता है, तो उससे associated warnings are there for fisherman. मछुआरों के लिए वार्निंग है squally weather with wind speed reaching even up to 55 kilometres per hour. और ये जो एरिया है जहाँ पे वार्निंग है उसको ये ग्राफिक्स में मार्क किया गया है। तो fisherman are requested not to venture into these areas from 12th December onwards.